नमस्कार दोस्तों रचना की रसोई से आप सभी का स्वागत है आज मैं आपके लिए लाई हूँ एकदम इजी ब्रेकफास्स स्पेशल चीज अनियन पराधा जो की बनाना भी एकदम आसान है और बच्चों को भी सबको पसंद आएगा क्योंकि अभी लॉक्डाउन के आपको देखने को मिलेंगे तो अभी आज में बना रही हूँ आपके लिए चीज प्यास पराधा इसके लिए जो जो मैंने सामगरी लिए वो मैंने सबसे पहले डो बान दिया है इसमें सिंपल जैसे हम पराधे बनाते हैं उसी तरीके से मैंने इसका डो तेयार किया है और इसमें जो अंदर फिल करना है उसके लिए मैंने लिया है ग्रीन चिली एकदम फाइन चॉप्ट हरा दनिया लिया है बारिक कटा हुआ बारिक कटे वे मैंने प्याज लिया है और यह मैंने चीज लिया है ग्रेटेट चीज और इसमें जो अंदर मसाला ढलेगा उसमें ग्रीन चिली अनियन और कोरियंडर इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें जो मैंने चीज ग्रेट करके रखा था वो में डाल रही हूं चीज आप अपने टेस के अकॉरडिंग कम ज़्यादा भी कर सकते अगर आपको यह जो में ट्रॉफिंग त्यार करें इससे आप इसमें चीज ज्यादा अगर बच्चे ज्यादा पसंद करते हैं तो आप उसमें चीज भी डाल सकते हैं फिर में इसमें डाल हूँ हाफ टीजपून ब्लेक पेपर और आफ टीस्पुन के करीब सॉल्ट डाल रही हूं क्योंकि वैसे भी चीज में पहले थोड़ा सॉल्ट होता ही यह चीज और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजी इस तरीके से आप अच्छे से इसको मिक्स कर लीजी और फिर पराठे सेखने के लिए हम पहले गेस ऑन कर दें दें तब तक हमारा तवा गरम होगा हम इसको बेल के तयार कर दें तब तक यह देखे दोस्तों इसको इस तरीके से आप मिक्स कर लीजी अच्छे से अब मैं आपको बताती हूं कैसे बनाना है इस तरीके से आप इसमें से थोड़ा सा यह देखिए मैंने इसको थोड़ा सा मोटा ही रखना अब इसमें हम थोड़ा सा अंदर भी घी लगाएंगे जिससे इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा और हमारा स्ट्रक भी अच्छा से चीपड़ जाएगा इसमें अब मैं इसमें यह फिल कर रही हूं इस तरीके से आप इसको ऐसे ही खट्टा कर लीजी फिर यह उपर का इतना निकाल कर अब इसको सिंपल जैसे हम बलते हैं वैसे बैल लेना है लेकिन इसको हलके आत से बैलना है आपको क्योंकि इसमें प्याज भी है हरी मिर्ची भी है वैसे तो हमने एकदम बारिक बारी काटी है लेकिन फिर भी आपको इसको एकदम हलके आतों से ही बैलना है इस तरीके से आप इसको बैल लीजी यह देखें बिल्कुल यह बन गया है आप इसको ज्यादा पतला करेंगे तो फिर इसमें से बहार निकलेंगे प्याज और चीज वह बहार निकलने लगेगा सेखते समय तो इसको थोड़ा सा मोटा ही रगए देखिए तब हमारा गरम हो चुका है इस पर मैंने पराठा डाल दिया है पहले थोड़ा सा गैस को हमको फास रखना है पिर कम कर देना है क्योंकि चीज है उसमें तो वह थोड़ा मैल्ट होगा इसलिए इसको थोड़ी दीमियाज पर ही हमको इसको सेखना है लगा नेको अथे लेकी ने परंशना गी मोदाना की कना इख़ेंप सपस्धाया मैं दुप सेखना थोड़ी तनके दी कियो लाइते हैं इसना आप इसको फोड़िव साइट का उसमुंस है इसको प्रावता बारीनियों आपनोल है हैं अधर अलए यहाई यह बाइब पाज़ बाइब दूखर लोगा के लिदा यह पाज़ जड़ा है देखें ये पूरा सीख चुक है हमारा पराठा दोनों तरफ से इधर से भी और ये दुस्य साइट से दूँ इसको थोड़ा से मोटा बनाने का रिजन यही है कि वह इसका मैंट नहीं होगा चीज तो बहार निकल रहेगा में तो इसको मोटा बनाओगे तो बहार नहीं निकलेगा इस तरीके से पुरा सीख चुका है अब मैं आपके इसको सर्व करके लिखाता हुआ लिजिए दोस्तों तैयारे गर्मा गरम चीज अनियन पराठा जिससे आप टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी या फिर दही किसी के भी साथ आप सर्व कर सकते हैं मजे लिजी लाउड़ाउन में गरम गरम ब्रेक्पास के साथ दोस्तों मरे चनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जलूर कीजि झाल